हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं भौतिकी यानी फिजिक्स के 50 सवाल को डिस्कस करने वाले हैं और ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयुक्त है, तो जरूर देखिएगा और प्रैक्टिस सेट वन है। चलिए बिना देर के आगे बढ़ते हैं और एक नंबर सवाल हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे दिया गया है कि द्रव से वाष्प में पदार्थ की अवस्था परिवर्तन हो को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसका क्या, इसका राइट आंसर हो जाएगा तो क्या होगा, यानी द्रव से जो वाष्प में पदार्थ के जो अवस्था परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका वाष्पन कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। दो नंबर, दाब बढ़ने से किस, किसी द्रव का क्वथनांक क्या होता है? क्या होता है इसका राइट आंसर? तो बढ़ता है, तो यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखते हैं तीन नंबर सवाल और दिया गया कि अपद्रवों की मिलाने से गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो तीन का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर क्या होगा? तो बढ़ेगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखते हैं शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई क्या होती है? तो चार का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और पाँच नंबर सवाल दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है कि चांदी की ऊष्मीय चालकता तांबे की ऊष्मीय चालकता की अपेक्षा क्या होता है? पाँच नंबर सवाल का तो अधिक होता है, तो ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे सिक्स नंबर सवाल दिया गया कि किसी ठोस पदार्थ के बिना द्रव में बदले सीधे वाष्प अवस्था में परिवर्तन होने को कहते हैं। तो सिक्स का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग सात नंबर सवाल दिया गया ऊर्ध्वपातन पदार्थ है, इसका एक उदाहरण देना है, तो क्या होगा, यानी सात तक का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो ए बी सी यानी सभी सही है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर, यानी सभी ये उदाहरण है। चलिए देखते हैं अगला सवाल और यहाँ पे आठ नंबर सवाल दिया कि जिस ताप पर कोई द्रव ऊष्मा में बदलता है कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो गलनांक कहलाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग नौ नंबर सवाल दिया कि दूध पदार्थ में कोई अन्य, यानी शुद्ध पदार्थ में, यहाँ पे देखिएगा शुद्ध पदार्थ है, सॉरी, शुद्ध पदार्थ में कोई अन्य पदार्थ मिला देने पर उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है, उसके गलनांक पे क्या प्रभाव पड़ता है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सी, यानी घट जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे मिश्र धातु के गलनांक उनकी अवयवी धातुओं की अपेक्षा क्या होता है? तो निम्न होते हैं, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ेंगे और ग्यारह नंबर सवाल है जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर नहीं, वे कहलाते हैं। तो ग्यारह का क्या हो जाएगा? तो अर्ध चालक।
चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए एसी को डीसी में रूपांतरित करने के लिए प्रयुक्त साधन को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो बारह का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, क्या कहते हैं इसको? तो दिष्ट करते हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे तेरह नंबर सवाल, चुंबक रक्षक किसके टुकड़े होते हैं? चुंबक रक्षक किसके टुकड़े होते हैं, ये बात आपको बतलाना है। तेरह का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर यानी नर्म लोहे के टुकड़े होते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। चौदह नंबर सवाल है कि बिजली का बल्ब निम्नलिखित में से किसके अर्धित होता है? तो ये बात आपको बतलाना है। तो चौदह का क्या हो जाएगा, शक्ति और वोल्टता के अर्धित होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे पंद्रह नंबर सवाल है, जिन पदार्थों में अनंत वैद्युत प्रतिरोध होता है उन्हें कहते हैं, क्या कहते हैं? तो उन्हें क्या कहते हैं, विद्युत रोधी। यहाँ पे हम लोग सोलह नंबर सवाल देख लेते हैं। दिया गया कि विद्युत परिष्करण के दौरान विद्युत धातु कहाँ पर एकत्रित होते हैं, ये बात आपको बतलाना है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, कैथोड पे एकत्रित होते हैं, तो सी। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे सत्रह नंबर सवाल की धारा का वहन करने के समय सुचालक कैसा होता है? तो यहाँ पे सत्रह का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो विद्युतीय निष्प्रभावी। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे अठारह नंबर सवाल ये कि बिजली के उच्च वोल्टता वाले ताप पर बैठे पक्षी को विद्युत मारने यानी मारने नहीं होता है, क्यों? कहीं क्यों नहीं लगता है? तो अठारह का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर आपको बतलाने हैं। तो क्या होगा कि वह विद्युत धारा के प्रवाह के लिए संवृत पथ नहीं होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से सबसे बढ़िया रोधी कौन सा है? उन्नीस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कांच। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखते हैं यहाँ पे बीस नंबर सवाल, नॉट गेट किसके द्वारा क्रियान्वित किया जा सकता है, ये बात आपको बतलाने हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, क्या होगा, सी, यानी एकल ट्रांजिस्टर द्वारा। चलिए आगे बढ़ेंगे। इक्कीस नंबर सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोत्तम विद्युत चालक है? इक्कीस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो चांदी होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर देख लेते हैं, ठोस अवस्था में विद्युत धारा प्रवाहित करने वाला पदार्थ कौन सा होता है? तो बाईस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ग्रेफाइट। चलिए आगे बढ़ेंगे। ओम का नियम निम्न में से किसके बारे में सही है, ये बात आपको बतलाना है। तो तेईस का क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो डी यानी चालक। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखते हैं अगला सवाल, यानी सिलिकॉन क्या है, सिलिकॉन क्या होता है, तो क्या होता है इसका राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर इस ऑप्शन के हिसाब से क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर सी यानी चालक।
चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे 25 नंबर, बैटरी के प्रचालन का मूल सिद्धांत है। 25 का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो बतलाना है आपको, तो क्या होगा इसका राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। तड़ित चालक बनाने के लिए प्रयुक्त धातु है, कौन सा धातु है, तो कॉपर, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं दिया कि निम्नलिखित में से वह युक्ति कौन सी है जो सिग्नल को निम्न प्रतिरोध क्षेत्र में उच्च प्रतिरोध क्षेत्र में आंतरित कर देता है। तो 27 का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर ट्रांजिस्टर हो जाएगा, यानी ए इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और फटाफट देखते हैं धारावाहक तार कैसा होता है, कैसा होता है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, न्यूट्रल होता है, यानी डी। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे निम्न में से कौन सा सी आर टी का हिस्सा नहीं है, ये बात आपको बतलाने हैं। तो 19 का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो option number C right answer, यानी गैस प्लाज्मा। यहाँ पे देखते हैं अतिचालक वह चालक है जिसका क्या शून्य होता है, तो क्या होता है इसका शून्य, प्रतिरोध शून्य होता है, तो डी। यहाँ पे हम लोग इकतीस नंबर सवाल है, गैल्वेनोमीटर के द्वारा पता लगाया जाता है, क्या पता लगाया जाता है ये बात आपको बतलाना है, तो क्या धारा, यानी डी। चलिए आगे बढ़ेंगे और देखते हैं यहाँ पे बत्तीस नंबर, बहुल मापी का प्रयोग किस किसे मापने के लिए किया जाता है, तो बत्तीस का क्या हो जाएगा इसका, यानी आपको बता दें ए बी सी सभी सही है, वोल्टता धारा प्रतिरोध सभी को मापने के लिए किया जाता है, तो उपरोक्त सभी। चलिए यहाँ पे हम लोग तैंतीस नंबर सवाल देंगे, शुष्क सेल का एनोड किसके बन, यानी जो एनोड होता है वो किससे बना होता है, ये बात आपको बतलाने हैं। तो तैंतीस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो सीसा, यानी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। चौंतीस नंबर सवाल, सेमीकंडक्टर का एक उदाहरण है, तो चौंतीस का क्या हो जाएगा, जर्मेनियम, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे पैंतीस नंबर सवाल, डायनेमो एक यंत्र है जो क्या करता है, तो पैंतीस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग छत्तीस नंबर सवाल दिया गया है कि सौर कोशिकाएं किसके सिद्धांत पर कार्य करती हैं, किसके सिद्धांत पर कार्य करती है, तो प्रकाश वैद्युत प्रभाव के सिद्धांत पे। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हमारे घरेलू विद्युत परिपथ में फ्यूज पिघल जाता है जब भारी वृद्धि होती है, किसके, तो धारा के, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा ए। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं अड़तीस नंबर सवाल, प्रकाश विद्युत सेल बदलता है, तो अड़तीस का क्या हो जाएगा, यानी प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलता यानी बदला जाता है, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो दृष्टिकारी द्वारा। यहाँ पे हम लोग देखेंगे वीडियो टेप का आविष्कार किसने किया था? किसने किया था? तो इसका राइट आंसर है चार्ल्स गिंसबर्ग। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं बिजली के बिजली के बल्ब के फिलामेंट के निर्माण के लिए टंगस्टन का प्रयोग किया जाता है क्योंकि, क्यों किया जाता है ये बात बतलाना है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सी, यानी इसका गलनांक बहुत ऊंचा होता है। वैद्युत आवेश का एसआई एकक क्या होता है, यानी इकाई क्या होता है? तो ये इसका राइट आंसर यानी कूलम। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग विद्युत दीर्घ दूरी तक उच्च वोल्टता यानी एसी में पारगत होता है, इसका क्या कारण है? तो तैंतालीस का क्या हो जाएगा ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऊर्जा की कमी कम हानि होती है। चलिए आगे बढ़ेंगे और चौवालीस नंबर एसी परिस्थिति में परिपथों में एसी मीटर मापते हैं, क्या मापते हैं? तो चौवालीस का क्या हो जाएगा आर एम एस का मान मापते हैं। बताइए कि आर एम एस का मान क्या होता है, यानी फुल फॉर्म क्या होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है, क्या साधन हो? तो रेगुलेटर लगता है, देखे अभी होंगे आप, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं तंतु प्रकार के प्रकाश बल्ब में प्रयोग की गई अधिकांश विद्युत शक्ति प्रकट होती है कैसे? विद्युत ऊष्मा के रूप में। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे सैंतालीस धातु तार में विद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? तो सैंतालीस का क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी राइट आंसर यानी इलेक्ट्रॉन। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे अड़तालीस नंबर बिजली के बल्ब में क्या भरा जाता है? बिजली के बल्ब में क्या भरा जाता है? तो अड़तालीस का ऑप्शन नंबर डी यानी आर्गन। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं विद्युत बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? तो किससे बना होता है? तो टंगस्टन से बना होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आज का लास्ट सवाल देख लेते हैं। ट्रांसफार्मर के क्रोड के लिए सर्वोत्तम द्रव्य है क्या है? तो नर्म लोहा यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। तो ये थे फिजिक्स के पचास सवाल। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।